आज की जो जानकारी है कि टमाटर कर उन्नत खेती कर बारे में।
टमाटर एक ऐसी फसल है जिसकी मांग बाजार में हमेशा बनी रहती है। वैसे तो टमाटर की खेती साल भर की जाती है, लेकिन टमाटर की खेती अगर सही तरीके से की जाए और कुछ खास बातों का ध्यान रखा जाए तो यह काफ़ी मुनाफा देती है।
दो जुताई हम कल्टीवेटर से कर देंगे और लास्ट जुताई जो है रोटावेटर से हम करेंगे ताकि हमारा खेत प्लेन हो जाए। खेत अगर हमारा प्लेन हो जाता है तो पानी का रुकाव जो है, पानी का जल जमाव जो है हमारा नहीं होता है। नहीं तो हमारे किसान भाई सबसे पहले क्या करते हैं कि खेत की जुताई करते हैं और वो समतल नहीं रहता है, जिसके चलते पानी रुक जाता है। पानी रुकने से टमाटर हमारा ऐसा पौधा है, फसल है, जो कि पानी लगने से हमारा मर जाता है। इसलिए किसान भाइयों, सबसे पहले आप अपने खेत का चुनाव जो करते हैं वो समतल करें खेत की तैयारी। इसके बाद आप अपना बीज का चुनाव करें।
टमाटर की खेती में सबसे ज़रूरी होता है सही समय में खेती करना और सही किस्मों का चुनाव करना। अलग-अलग हिस्सों के हिसाब से कई किस्में विकसित की गई हैं। कौन सी किस्म कहाँ पर बढ़िया उत्पादन करती है, ये हमेशा ध्यान रखना चाहिए। टमाटर की खेती साल में तीन बार मई, जून, सितंबर, अक्टूबर और जनवरी, फरवरी में की जाती है। सितंबर, अक्टूबर की फसल दिसंबर, जनवरी तक तैयार हो जाती है। जानकार कहते हैं कि अगर आप टमाटर की अच्छी खेती करना चाहते हैं और वैज्ञानिक विधि को अपनाना चाहते हैं तो आपके लिए ज़रूरी है कि हर एक प्रक्रिया को सही तरीके से अपनाई जाए।
हमारे यहाँ किसान भाई प्रायः जो लगाते हैं मुख्य खेत में, वो झाड़ीनुमा लगाते हैं। अगर वो झाड़ीनुमा ना लगा के लतरदार वाला लगाएंगे तो उसमें उपज ज़्यादा होता है और वो ज़्यादा दिन तक टिकाऊ भी होता है। वो सत्तर, एक सौ सत्तर से एक सौ अस्सी दिन तक रहता है और उपज एक पौधे से उपज करीब करीब 20 से 30 केजी तक आ जाता है। जबकि झाड़ी नुमा जो पौधा हो रहता है वो उसमें हमारा जो है वो पंद्रह से बारह से पंद्रह केजी तक मैक्सिमम उपज देता है। इस तो हम किसान भाइयों से यही कहेंगे कि झाड़ी नुमा वाले जो फसल है उसको हटाकर हम पॉली हाउस में लगाएं और उसको समय समय पर मल्चिंग जैसे करते हैं, मल्चिंग दे, टपक विधि लगाएं, उसमें आपका सिंचाई की मात्रा भी कम होती है, आपका खरपतवार का भी प्रॉब्लम कम होता है और उपज भी ज़्यादा होता है। इसलिए किसान भाई हम कोशिश हम लोग करें कि झाड़ी नुमा हटाकर और हम लत्तेदार वाला टमाटर की खेती करें। देखिए किसान भाइयों, पौधे से पौधे की दूरी हम एक फीट रखते हैं और लाइन से लाइन की दूरी जो है हम तीन फीट या पाँच फीट तक भी रखते हैं। अगर लतरदार वाला हो तो पाँच फीट रखते हैं और झाड़ीनुमा रहता है तो वो तीन फीट के करीब रखते हैं। तीन फीट इसलिए रखते हैं क्योंकि सूरज की रोशनी जो है वो ज़मीन के उसके जड़ तक जाता है और रोग व्याधि जो है हमारा कीट पतंग जो है वो कम लगता है। हवा का आदान प्रदान आपके चारों तरफ होने लगता है, जिससे हमारा रोग कम लगता है। हमारा जड़ में सूरज की रोशनी जाती है तो उससे फलन भी हमारा ज़्यादा होता है।